इंदौर में लगातार नशी का कारूबार करने वालों पुलिस शेकंजा कसी नजर आ रही है जिसमें लगातार ड्रग पैडलर वा पफ पर छापमार कारवाही की जा रही है वहीं प्रीती जैन के बेटे येश की प्रेमी का और उसका एक सहीयोगी को विजय नगर पुलिस ने अंकित को पकड़ने में सफलता हासिल की है यश जैन इंदोर शहर के पब बार वा रेस्टोरेंट में पार्टी के नाम पर स्कुल वा कॉलेज के स्टूडेंट्स को बुला कर उन्हें नशी की लत लगा देता था वही यश की प्रेमी का तरन्नुम यश के साथ मिलकर स्टूडेंट्स को ड्रग्स बेश दिया करती थी SIT की पूसराज में प्रिती जैन और आंटी ने बताया कि यश वा आंटी दोनों मिलकर गिरहो संचालित कर रहे थे वही पकड़ी गई तरन्नुम यश की करीबी मानी जा रही है और यश के कहने पर कलब, रेस्टोरेंट, पववबार में छोटे कबड़े पहन कर अपने जाल में लोगों को फसानी का काम करती थी और उन्हें ड्रक्स की लद्ध लगा देती थी, उसके बाद आसानी से लड़किया उपलब्ध कराई चाहती थी इसी के साथ यश वा आंटी के साथ काम करने वाले अंकित को भी गिरफतार किया गया है वही तरह नुमवा अंकित को विजयनगर पुलिस द्वारा कोट में पेश कर रिमान लिया जाएगा जिसमें के नकाब पोश लोगों के चेहरे उजागर होने की पुलिस द्वारा सभावनाय चताई चाहरी है जैसा आप लोगों को मालूम है कि इन दौर पुलिस द्वारा अवैद मातक पदार्तों के बुद कारवाई की जारी है इसमें पूर में प्रकरण पंचिबत किया गया था उसी तारतम में विजयनगर थाना में कल दो गरफतरिया हुई है उसमें एक युवती है और एक युवक है जो युवती है वो पिछले कई सालों से पप्स बार वगईरा में जाती है ऑधल था उसका नुरत्य करने का काम रहता है इसके लावा ये अवैद मातक पदार्त का इसके पैडलर के तब पर भी काम कर रही थी पूर में जो विष्णा हुई है उसमें साक्ष प्राप्त होने पर इसकी गरफ्तारी की गई है और जो युवक है वो भी इसी रैकेट में शामिल है अमोमन वो हुक्का भरने का काम अच्छा हुक्का भरता इस तरह की उसकी शोरत रही है और वो हुक्का भरने का काम करता रहा बेयो रिपोर्ट वोल्ज अव्राइट